हेलो दोस्तों, welcome to SAFALTA MANTRA। आज मैं एक बार फिर से आप सबके लिए एक नई वीडियो लेकर आया हूं। इस वीडियो में मैंने शिक्षक भर्ती के शिक्षण अधिगम का एक बहुत ही महत्वपूर्ण मॉडल पेपर तैयार किया है। इसमें मैंने कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों को रखा है जो कि शिक्षक भर्ती की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। तो चलिए देखते हैं आज का वीडियो। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। और अगर आपने और मॉडल पेपर ना देखे हो अभी तक तो प्लीज़ नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने बाकी मॉडल पेपर का लिंक दे दिया है, वहाँ से आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन क्या है? शिक्षण पद्धति के अंतर्गत डाल्टन योजना का प्रतिपादन किसने किया? तो डाल्टन योजना का प्रतिपादन हे, हेलन पार्कहर्स्ट ने किया था। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग इसे याद कर लीजिए। हेलन पार्कहर्स्ट ने, ये नाम भी काफ़ी टफ पड़ेगा आप लोग, इसलिए इसे नोट कर लीजिए, अच्छे से याद कर लीजिए। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। डाल्टन योजना को समझाए। डाल्टन योजना क्या है? डाल्टन योजना इस पद्धति में बालक को उनकी कार्य क्षमताओं के अनुसार बांट दिया जाता है। बालक पर परीक्षा व समय सारिणी का कोई बंधन नहीं होता है। ये बालकों के लिए बनाई गई एक ऐसी पद्धति थी जिसमें कि बालकों को उनकी कार्य क्षमता के अनुसार बांट दिया जाता था। उनके ऊपर कोई भी प्रेशर नहीं डाला जाता था और ना ही उनके ऊपर परीक्षा या समय सारिणी का कोई बंधन था। जिसमें वो रुचि लेना चाहते थे उस क्षेत्र में जा, जा सकते थे। यही डाल्टन योजना है। इसके बाद अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। डाल्टन योजना की प्रमुख विशेषताएं बताइए। तो ये दो विशेषताएं मैंने आपको बता दी हैं, इंपॉर्टेंट है, देख लीजिए। इस पद्धति के अनुसार बालकों को परीक्षाओं से मुक्त रखा जाता था, मतलब परीक्षाएं बच्चों बच्चों के लिए कोई इम्पोर्टेंट नहीं थी और ना उनके लिए परीक्षाओं का कोई बंधन था। इसके बाद इस योजना के अनुसार बालक अपनी बौद्धिक क्षमता रुचि के अनुसार कार्य कर सकता है, मतलब कि बालक अपनी बौद्धिक क्षमता और अपनी रुचि के अनुसार कार्य करता कर सकता था। इसमें कोई बंधन नहीं था कि आपको यही टॉपिक पढ़ना है, यही सब्जेक्ट पढ़ना है। जिसमें वो रुचि लेता था वह उस टॉपिक को पढ़ सकता था। अब अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। बाल केंद्रित शिक्षण से आप क्या समझते हैं? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और मैं 99% श्योर हूँ कि ये क्वेश्चन आएगा कि बाल केंद्रित शिक्षण को समझाइए। तो क्या होता है, बाल केंद्रित शिक्षण वह शिक्षण है जिसमें बालक के को केंद्र मानकर शिक्षण कार्य किया जाता है। इसमें बाल केंद्रित शिक्षण में बालक प्रधान होता है, मतलब कि ऐसी शिक्षण व्यवस्था जिसमें बालक को केंद्र मानकर शिक्षण कार्य किया जाता है। अब इसके बाद आगे बढ़ते हैं, देखते हैं बाल केंद्रित शिक्षण के उद्देश्य बताइए। तो इसका उद्देश्य क्या है? बालक को स्वयं करके सीखने पर बल मिलता है, मतलब कि बालक बाल केंद्रित शिक्षण में बालक को स्वयं कर करके सीखने पर बल मिलता है, करके सीखने पर बल मिलता है। इसके बाद बालक को दंड ना देना, इसमें बालक को दंड नहीं दिया जाता बाल केंद्रित शिक्षण में। इसके बाद रटाने के स्थान पर सिखाने पर जोर देना, ये इसके तीन उद्देश्य हैं। इनमें से आप कोई भी दो याद कर लीजिए, इंपॉर्टेंट हैं। इसके बाद बाल केंद्रित शिक्षण का महत्व बताइए। तो बाल केंद्रित शिक्षण से बालक का नैतिक व सामाजिक विकास होता है। बाल केंद्रित शिक्षण से बालकों को उनकी रुचि के अनुसार शिक्षा देना, एक तो बालकों का नैतिक विकास होता है, दूसरा सामाजिक विकास होता है और बालकों को उनकी रुचि के अनुसार जब बाल केंद्रित शिक्षण है तो उनकी रुचियों को ध्यान में रखकर शिक्षा दी जाती है, जिससे कि उनका पढ़ने में मन लगा रहता है और अधिक से अधिक वो अधिगम करते हैं। इसके बाद अगला है ज्ञान सरल होता है, जिसमें बच्चे आसानी से सीख लेते हैं, यानी कि भाषा सरल होती है बच्चों को सिखाने की, जिससे वो बच्चे आसानी से सीख लेते हैं। इसके बाद अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं, बहुकक्षा शिक्षण क्या होता है? तो जब शिक्षण कार्य बड़े कक्षाओं में के बालकों को एक साथ बैठाकर किया जाता है तो बहुकक्षा शिक्षण कहलाता है। मतलब कि जब उस शिक्षण कार्य जो है वो बहुत सी कक्षाओं को अलग अलग कक्षा के बालकों को एक साथ बैठाकर किया जाता है, मतलब कि एक क्लास एक को, सेकंड को, थर्ड को, इन सबको अगर एक साथ बैठाकर शिक्षण कार्य करेंगे तो ये कहलाएगा बहुकक्षा शिक्षण। इसके बाद आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर क्या है, बहुस्तरीय शिक्षण को समझाइए। तो बहुस्तरीय शिक्षण क्या है, जब विभिन्न उपलब्धि वाली वाले बालकों को एक साथ बैठाकर शिक्षण कार्य किया जाता है तो उसे बहुस्तरीय शिक्षण कहते हैं। मतलब कि जब विभिन्न स्तर के छात्रों को एक साथ बैठाकर, मतलब मंदबुद्धि, श्रेष्ठ, सामान्य, अधिक अधिक अलग अलग स्तर के बच्चों को एक साथ बैठाकर शिक्षण कार्य किया जाता है तो इसे बहुस्तरीय शिक्षण कहते हैं। ये भी इम्पोर्टेंट है, इसे आप लोग याद कर लीजिए। इसके बाद अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं, टीएलएम का पूरा नाम बताइए। टीएलएम क्या होता है? टीएलएम मतलब यानी कि TEACHING LEARNING मटेरियल, शिक्षण अधिगम सामग्री, जिस जिसके माध्यम से बच्चों को पढ़ाने के में सहायता प्राप्त होती है। ऐसी सामग्री जो बच्चों को पढ़ाई में आसानी प्रदान करे, जैसे इसके अंदर आते हैं, अंतर्गत आते हैं चौक, ब्लैक बोर्ड, ग्लोब, मानचित्र, ये सब चीज़ें TEACHING LEARNING मटेरियल के अंतर्गत आती हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, क्या है, टीएलएम के लिए कितनी धनराशि देय होती है? टीएलएम के लिए पाँच सौ रुपये की धनराशि देय होती है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग याद कर लीजिए अच्छे से कि टीएलएम के लिए कितनी धनराशि देय होती है, पाँच सौ रुपये की धनराशि देय होती है टीएलएम के लिए। इसके बाद अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं, शिक्षण विधि में प्रयुक्त कहानी एवं कथा प्रणाली को समझाइए। कहानी प्रणाली में बच्चों को विषय सामग्री सरल व रुचिकर लगती है। कहानी प्रणाली से बच्चों में कल्पना शक्ति का विकास होता है। क्या होता है, कहानी प्रणाली की भाषा इस तरह की आसान होती है जिससे कि बच्चों को कहानी प्रणाली सरल लगती है और रुचिकर लगती है। कहानियों को में बच्चों का मन लगा रहता है, उन्हें रुचि आती है। कहानी प्रणाली से बच्चों में कल्पना शक्ति का विकास होता है। कहानी जब बच्चे सुनते हैं तो उनके अंदर कल्पना शक्ति का विकास होता है। इसके बाद अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं, क्या है, कहानी प्रणाली का महत्व बताइए। बच्चों को लिखने व पढ़ने की प्रेरणा मिलती है। बच्चों में ध्यान केंद्रित करने की आदत का विकास होता है। एक तो बच्चों में लिखने व पढ़ने की प्रेरणा मिलती है, उनका ध्यान बना रहता है, रुचि आती है, इसलिए वो लिखने पढ़ने की उनको प्रेरणा मिलती है। इसके बाद बच्चों में ध्यान केंद्रित करने की आदत का विकास होता है। बच्चे कहानी को मन लगाकर सुनते हैं और रुचिकर होती है, इसलिए उनका ध्यान केंद्रित बना रहता है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में एक बार फिर से मैं आपके लिए दूसरे टॉपिक पर वीडियो लेकर आऊँगा। और अगर आप लोगों को कोई सजेशन देना है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। Thank you दोस्तों।